नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का द बुक्स क्लब में स्वागत है। मित्रों, आज हम up-To-Date Uttar Pradesh के शिक्षा, साहित्य एवं पत्र पत्रिकाओं से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न लेके आए हैं जो वेरी इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्जाम के लिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं बिना समय गवाए हुए। हमारा पहला क्वेश्चन क्या है? हमारा पहला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का प्रथम मुक्त विश्वविद्यालय स्थित है। ये यूपी पीसीएस मेंस 2005 में पूछा गया था। तो कहाँ पर है उत्तर प्रदेश का प्रथम मुक्त विश्वविद्यालय? आगरा में, झांसी में, प्रयागराज में, गोरखपुर में। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी प्रयागराज में होगा। उत्तर प्रदेश का प्रथम मुक्त विश्वविद्यालय स्थित है कहाँ पर? प्रयागराज में। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का शिलान्यास किसने किया? Annie Besant, Lord Hardinge, Madan Mohan Malviya, Vibhuti Narayan Singh. तो इसका जो सही आंसर होगा option number C Madan Mohan Malviya ji ने जो है बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का शिलान्यास किया था। ये भी यूपी पीसीएस मेंस 2003 में पूछा गया है। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं, पंडित दीनदयाल उपाध्याय पशु चिकित्सालय विश्वविद्यालय है कहाँ पर? फैजाबाद, झांसी, मथुरा, बरेली में। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी मथुरा में है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय पशु चिकित्सा विश्वविद्यालय कहाँ पर है? मथुरा में है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, प्रदेश में केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना की गई वाराणसी में, झांसी में, बांदा में, बरेली में। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी झांसी में। प्रदेश में केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ की गई? झांसी में। सारे क्वेश्चन रिपीटेड हैं और लगातार एग्जाम में पूछे गए हैं। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं, कल्प योजना संबंधित है किससे? प्राथमिक शिक्षा से, माध्यमिक शिक्षा से, उच्च शिक्षा से, प्रारंभिक शिक्षा से। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए प्राथमिक शिक्षा से। कल्प योजना किससे संबंधित है? प्राथमिक शिक्षा से। मित्रों, अगर क्वेश्चन अच्छे लग रहे हो तो प्लीज़ लाइक शेयर जरूर करिएगा, और अगर आप नए हैं और वीडियो अच्छा लग रहा है, क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा जिससे इसका नोटिफिकेशन प्राप्त होता रहेगा। नेक्स्ट, प्रथम विकलांग विश्वविद्यालय स्थापित किया गया कहाँ? लखनऊ में, चित्रकूट में, कानपुर में, बांदा में। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी चित्रकूट में। प्रथम विकलांग विश्वविद्यालय स्थापित किया गया है चित्रकूट में। नेक्स्ट अगला, अति लोकप्रिय धार्मिक पत्रिका कल्याण प्रकाशित होती है कहाँ से? मथुरा से, ऋषिकेश से, गोरखपुर से, वाराणसी से। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी गोरखपुर से। अति लोकप्रिय धार्मिक पत्रिका कल्याण प्रकाशित होती है कहाँ से? गोरखपुर से होती है। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं, उत्तर प्रदेश में राजकीय मेडिकल कॉलेज की स्थापना की जा रही है कहाँ पर? बिजनौर व सुल्तानपुर में, बदायूं व जौनपुर में, नंबर सी बुलंदशहर व हरदोई और नंबर डी एटा व प्रतापगढ़। तो इसका जो सही आंसर होगा बदायूं व जौनपुर में जो है उत्तर प्रदेश राजकीय मेडिकल कॉलेज की स्थापना की जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में उर्दू प्रशिक्षण एवं अनुसंधान केंद्र अव्यवस्थित यानी स्थित है। तो उत्तर प्रदेश में उर्दू प्रशिक्षण एवं अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? बाराबंकी में, बरेली में, लखनऊ में, रामपुर में। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी लखनऊ में। उत्तर प्रदेश में उर्दू प्रशिक्षण एवं अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? लखनऊ में है। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश शासन द्वारा जिस आयु वर्ग तक के बच्चों को प्राथमिक शिक्षा उपलब्ध कराने में उच्च प्राथमिकता दी जा रही है वह है पाँच वर्ष तक, सात वर्ष तक, बारह वर्ष तक, चौदह वर्ष तक। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी चौदह वर्ष तक। उत्तर प्रदेश शासन द्वारा जिस आयु वर्ग तक के बच्चों को प्राथमिक शिक्षा उपलब्ध कराने में उच्च प्राथमिकता दी जा रही वह है चौदह वर्ष तक। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश में विश्व भारती पुरस्कार प्रदान किया जाता है द्वारा किसके? हिंदी संस्थान, हिंदुस्तानी एकेडमी, संस्कृत संस्थान, उर्दू एकेडमी। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी संस्कृत संस्थान। उत्तर प्रदेश में विश्व भारती पुरस्कार प्रदान किया जाता है किसके द्वारा? संस्कृत संस्थान द्वारा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। निजी क्षेत्र के उस विश्वविद्यालय को चिन्हित कीजिए जो उसके सापेक्ष दिखाए गए स्थान से सुमिलित नहीं है। नंबर वन महर्षि सूचना प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय लखनऊ, नंबर दो एमटी विश्वविद्यालय गाजियाबाद, नंबर सी जगत गुरु राम भद्राचार्य विकलांग विश्वविद्यालय चित्रकूट और नंबर डी है इंटीग्रल विश्वविद्यालय लखनऊ। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी एमटी विश्वविद्यालय गाजियाबाद, जो कि सुमिलित नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। अगला है विद्या वाहिनी परियोजना निम्न में से किस पर बल देती है? कंप्यूटर शिक्षा पर, मूल शिक्षा पर, पर्यावरणीय शिक्षा पर, कौशल विकास पर। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक कंप्यूटर शिक्षा पर। विद्या वाहिनी परियोजना निम्न में से किस पर बल देती है? कंप्यूटर शिक्षा पर। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। उर्दू को राज्य की द्वितीय भाषा के रूप में स्वीकार किया गया था उन्नीस सौ उन्यासी में, उन्नीस सौ इकसठ में, उन्नीस सौ नवासी में, उन्नीस सौ उनहत्तर में। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ नवासी में। उर्दू उर्दू को राज्य की द्वितीय भाषा के रूप में स्वीकार किया गया था कब? उन्नीस सौ में। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। भारतीय भाषाओं के रक्षा व विकास हेतु हिंदुस्तानी एकेडमी की स्थापना की गई। कहाँ पर? आगरा में, वाराणसी में, लखनऊ में, प्रयागराज में। तो इसका जो सही answer option number D, Prayagraj में। भारतीय भाषाओं की रक्षा व विकास हेतु हिंदुस्तानी एकेडमी की स्थापना कहाँ की गई? प्रयागराज में। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। प्रदेश में मिड डे मील कार्यक्रम आरंभ किया गया 1985 में, 1990 में, उन्नीस सौ सत्तानवे में, उन्नीस सौ पंचानवे में। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ पंचानवे में। प्रदेश में मिड डे मील कार्यक्रम आरंभ किया गया कब? उन्नीस सौ पंचानवे में। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। निम्न में से किस विश्वविद्यालय की स्थापना 1916 में हुई थी? कलकत्ता विश्वविद्यालय, प्रयागराज विश्वविद्यालय, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना 1916 में हुई थी। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि विश्वविद्यालय स्थित है कहाँ पर? अयोध्या में, मेरठ में, कानपुर में, झांसी में। तो इसका जो सही आंसर है आ, इसका जो है मेरठ में है। सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है? मेरठ में है। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। निम्न में से कौन पहला केंद्रीय विश्वविद्यालय है? बीएचयू वाराणसी, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय लखनऊ, इलाहाबाद विश्वविद्यालय। तो बीएचयू वाराणसी जो है हमारा ये केंद्रीय विश्वविद्यालय है। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। कन्हैया लाल मणिकलाल केंद्रीय हिंदी संस्थान स्थित है कहाँ पर? आगरा में, बरेली में, गोरखपुर में, मेरठ में। तो ये कहाँ पर स्थित है? आगरा में है। कन्हैया लाल मणिकलाल केंद्रीय हिंदी संस्थान कहाँ पर स्थित है? आगरा में। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। निम्न में से कौन राज्य विश्वविद्यालय है? निम्न में से कौन राज्य विश्वविद्यालय है? बीएचयू वाराणसी, इलाहाबाद विश्वविद्यालय, डॉक्टर बी आर अंबेडकर विश्वविद्यालय लखनऊ, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया राष्ट्रीय विश्व मतलब विधि विद्यालय लखनऊ। तो इसका जो सही आंसर होगा डॉक्टर राम मनोहर लोहिया राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय लखनऊ। ये क्या है? ये राज्य का विश्वविद्यालय है। निम्न में से कौन राज्य विश्वविद्यालय है? तो डॉक्टर राम मनोहर लोहिया राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय लखनऊ। नेक्स्ट अगला, निम्नलिखित कथनों पर विचार कर कूट से सही उत्तर चुनिए। कथन ए क्या कहता है? उत्तर प्रदेश में शिक्षा मित्र योजना ग्रामीण युवा शक्ति को अपने ही ग्राम में शिक्षा द्वारा सेवा करने का अवसर उपलब्ध कराती है। कारण आर, मानकानुसार अध्यापक छात्र अनुपात को बनाए रखना उसका उद्देश्य है। तो इसका जो सही आंसर है देख लेते हैं, इसका है ए और आर दोनों सही हैं और ए का सही व्याख्या आर है। ए और आर दोनों सही हैं और ए का सही व्याख्या आर नहीं है। ए सही किंतु आर गलत है और डी ए गलत है किंतु आर सही है। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ए और आर दोनों सही हैं और ए की सही व्याख्या आर है। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। पूर्ण रूपेण हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र उदंत मार्तंड, जो 1826 में कलकत्ता में कानपुर के संपादक के संपादकत्व में प्रकाशित हुआ था, इसके संपादक कौन थे? पंडित सदल मिश्र, पंडित जुगल किशोर मिश्र, भारतेंदु हरिश्चंद्र, महावीर प्रसाद द्विवेदी। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, पंडित जुगल किशोर मिश्र जो है इसके संपादक थे। किसके? उदंत मार्तंड, जो 1826 में कलकत्ता में प्रकाशित हुआ था। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश में प्राथमिक शिक्षा के लिए स्कूल चलो अभियान शुरू किया गया 1999 में, 2000 में, 2001 में, 2002 में। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी 2001 में। उत्तर प्रदेश में प्राथमिक शिक्षा के लिए स्कूल चलो अभियान शुरू किया गया 2001 में। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश में राज्य सरकार की कृषि विश्वविद्यालयों की संख्या कितनी है? दो, तीन, चार, पाँच। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी चार। उत्तर प्रदेश में राज्य सरकार की कृषि विद्या विश्वविद्यालयों की संख्या कितनी है? चार है। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थान की स्थापना हुई थी 1950 में, 1955 में, 1965 में, 1976 में। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी 1976 में। उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थान की स्थापना हुई थी 1976 में। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश उर्दू अकादमी की स्थापना की गई थी 1947 में, 1950 में, उन्नीस सौ बासठ में, 1972 में। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी 1972 में। उत्तर प्रदेश उर्दू अकादमी की स्थापना की गई थी 1972 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। काशी विद्यापीठ के संस्थापक थे पंडित मदन मोहन मालवीय, आचार्य नरेंद्र देव, बाबू शिव प्रसाद गुप्त, महात्मा गांधी। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी बाबू शिव प्रसाद गुप्त जो है काशी विद्यापीठ के संस्थापक थे। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। कस्तूरबा गांधी बालिका विश्व बालिका विद्यालय योजना शुरू किया गया 2004 में, 2010 में, 2005 में, 2012 में। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए 2004 में। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश में सामान्य केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं एक, दो, तीन, चार। तो इसका सही आंसर क्या होगा? नंबर डी चार। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
प्राथमिक स्कूलों में केंद्र द्वारा पोषाहार सहायता हेतु कार्यक्रम शुरू किया गया उन्नीस सौ पंचानवे में, 2004 में, 2007 में, 2010 में। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ पंचानवे में। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश में अठारह सौ सत्तासी में प्रकाशित होने वाले दैनिक समाचार पत्र हिंदुस्तान के संपादक थे महावीर प्रसाद द्विवेदी, मदन लाल पुन्नालाल, मदन मोहन मालवीय, भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो इसका जो सही आंसर होगा option number C Madan Mohan Malviya. Next अगला देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश में किस वर्ष सभी सरकारी कार्यों के लिए हिंदी का प्रयोग अनिवार्य किया गया? उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ सतहत्तर। तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ अड़सठ में उत्तर प्रदेश में सभी सरकारी कार्यालयों में हिंदी का प्रयोग अनिवार्य किया गया। नेक्स्ट अगला, सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि और तकनीकी विश्वविद्यालय स्थित है लखनऊ में, पंतनगर में, मेरठ में, सहारनपुर में। तो इसका जो सही आंसर आप मेरठ में है। सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि और तकनीकी विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? मेरठ में। नेक्स्ट देख लेते हैं, उत्तर प्रदेश का पहला समाचार पत्र निम्न में से कौन था जो 1845 में गोविंद रघुनाथ धत्ते के संपादकत्व में निकलना शुरू हुआ था? जागरण, हंस, बनारस अखबार, सरस्वती। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी बनारस अखबार। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। कानपुर स्थित कृषि विश्वविद्यालय का नाम निम्न में से किस स्वतंत्रता सेनानी के नाम पर रखा गया? चंद्रशेखर आजाद, महात्मा गांधी, लाल बहादुर शास्त्री, मंगल पांडे। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही होगा, चंद्रशेखर आजाद। कानपुर स्थित कृषि विश्वविद्यालय का नाम किसके नाम पर है? स्वतंत्रता सेनानी चंद्रशेखर आजाद के नाम से। तो मित्रों ये 36 क्वेश्चन थे शिक्षा, साहित्य एवं पत्र पत्रिकाओं से रिलेटेड। उत्तर प्रदेश से सारे क्वेश्चन रिलेटेड हैं एग्जाम से और वेरी इंपॉर्टेंट है और पूछे गए हैं। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।